ये अपना बिल्डिंग बनाया बात हुई है अरे पूरी खाली कराया है। पूरी खाली कराया दुकान वाली पीछे की पूरी फैक्ट्री है। हाँ और दूसरा पूरा ऑफिस है।
नमस्कार साथियों, आप सबने एक cctv video देखा कि विवेक सर की जो कोचिंग सेंटर है prayagraj में, उस पर कुछ गुंडों के द्वारा हमला किया गया, ऐसा विवेक सर का कहना था। यूपी तक जो आज तक का चैनल है यूपी का, उसने उन्होंने भी इस आवाज़ को उठाया और विभिन्न सोशल मीडिया के माध्यम से आपने देखा। लेकिन जो असली हकीकत क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और क्योंकि एक पक्ष को सुनने के बाद ऐसा लगता है कि शायद ये ही सही है, लेकिन उसी कोचिंग सेंटर का एक और नया जो सीसीटीवी है वो वीडियो सामने आया है, वो अभी आपने देखा होगा। और भी वीडियो हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। उस नए वीडियो से क्या ये मामला फर्जी निकला है, क्योंकि सोशल मीडिया पर कमेंट्स के माध्यम से हमारे जो पहला वीडियो है उसमें कमेंट्स में लिखा है कि ये मामला फर्जी है। ये क्या है, ये केवल एक पब्लिसिटी स्टंट था, क्योंकि नई कोचिंग ओपन हुई है तो उसका प्रचार करने का एक सस्ता माध्यम था। विवेक सर ने क्यों पुलिस में एफआईआर नहीं कराई, क्यों अब तक जब cctv video सामने है तो गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई, तो तरह तरह के सवाल उठ रहे थे। जैसा जिसका मुंह होता है वो ऐसी ही बात करता है। फिर विवेक सर ने खुद आकर सच्ची कहानी बताई और इसके लिए माफ़ी भी मांगी। मैं आपको एक एक चीज़ बहुत अच्छे से डिटेल से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। मैं आपको बताता हूँ उन्होंने ट्वीट के माध्यम से क्या बताया। ये सबसे पहले यहाँ से एक उन्होंने बहुत बड़ा मैसेज लिखा और पॉइंट टू पॉइंट सारी कहानी बताई। prayagraj में 10 सितंबर को मुझसे मांगी गई 1 करोड़ रुपए की रंगदारी और संस्थान पर हुए हमले के संबंध में मेरा पक्ष। मेरा नाम विवेक है और मैं एक छोटी सी कोचिंग का संचालक हूँ। मेरी कोचिंग मुख्य रूप से दिल्ली से चलती है। अभी जुलाई 2024 में मैंने एक ऑफलाइन ब्रांच prayagraj में ओपन की, जहां मैं स्वयं रहकर मेहनत कर रहा हूं। दिनांक 4 सितंबर शाम 7 बजे, ये उस 10 सितंबर से पहले की घटना है। 7 बजे मेरी गैर मौजूदगी में 10-12 लोग prayagraj संस्थान में आकर गाली और धमकी देते हुए स्टाफ से बोलकर गए कि अपने मालिक से कह देना कि prayagraj में कोचिंग चलानी है तो एक हफ्ते में 50 लाख रुपए दे दे, वरना कोचिंग को आग लगा देंगे। स्टाफ ने मुझे सूचित किया। मैंने गंभीरता से नहीं लिया और सोचा कि आज के समय में ऐसे कौन हिम्मत करेगा।
चंदा मांगने आया होगा और डराने की कोशिश कर रहा होगा, इस वजह से मैंने पुलिस को सूचना नहीं दी, ये मुझसे गलती हुई। यहाँ पर vivek Sir ने अपनी गलती स्वीकार की। उसके बाद उन्होंने आगे लिखा, उसके बाद उन्होंने लिखा कि कल दिनांक 10 सितंबर शाम साढ़े छः बजे के लगभग पहले सात आठ लोग, फिर थोड़ी देर बाद सात आठ सात आठ करके बीस से अधिक लोग संस्थान में घुस आए। हमारे स्टाफ के द्वारा विनम्रता से पानी इत्यादि पिलाया गया। बैठने के कुछ मिनट बाद ही उन्होंने स्टाफ से गाली गलौज करते हुए कहने लगे कि गुंडई कर रहे हो, बाहर से आकर। बोला था कि एक हफ्ते में पचास लाख पहुंचा देना, अब एक करोड़ रुपये अभी दो, नहीं तो अभी कोचिंग को जला देंगे। मैंने उनसे गाली गलौज न करने की अपील की तो वो बैट लेकर मुझे मारने के लिए दौड़े और बहुत ज़्यादा गंदी गालियाँ देने लगे। अभी पैसे ला, नहीं तो मारकर यहीं टांग देंगे। उनमें से कुछ बाहर से पेट्रोल लाकर संस्थान को जलाने का कहने लगे। हम सभी बहुत भयभीत हो गए। उस समय संस्थान में सौ से अधिक छात्र छात्राएं अध्ययनरत थे। सबकी और अपनी सुरक्षा को देखते हुए मैंने कोई प्रत्युत्तर नहीं दिया, मीन्स कोई अग्रेसिव रूप से उन्हें जवाब नहीं दिया, विनम्रतापूर्वक उनसे आग्रह करने लगे। उसके बाद क्या हुआ, आपको पॉइंट टू पॉइंट सारी घटना बताएंगे। ये लोग कुछ देर बाद अपने और साथियों को फ़ोन करके बुला लिया और अधिक उत्तेजित थे और पुलिस आने के बाद भी दस पंद्रह मिनट तक उत्पात और धमकी देते रहे। ये लोग कहते रहे कि कितनी बार पुलिस आएगी और तुझे बचाएगी, बाहर निकलेगा तो काट कर गंगा में बहा देंगे। ये लोग लगभग पैंतीस चालीस मिनट तक संस्थान में रहे। ये बहुत भयावह था। इतनी सख्त कानून व्यवस्था के बावजूद ये लोग चालीस मिनट तक बंधक बनाकर रखे और लगातार जान से मारने की धमकी देते हुए भयभीत करते रहे। पुलिस की पहली मदद डायल एक सौ बारह से बीस मिनट में मिली। बीस मिनट में के अंदर अंदर पुलिस वहाँ पहुँच चुकी थी, परंतु पर्याप्त पुलिस बल न होने से ये लोग पुलिस से भी बदतमीजी करने लगे। दूसरी पुलिस मदद तीस मिनट बाद इंस्पेक्टर साहब आए और उन्होंने उन्हें बाहर किया। इंस्पेक्टर साहब ने बाहर किया। उसके बाद अब जो वर्तमान में स्थिति क्या है, वर्तमान स्थिति ये है कि पुलिस के द्वारा मुझसे तहरीर लेकर मुकदमा पंजीकृत किया गया है। अब उनको जवाब मिल गया है। जो ये लोग कह रहे थे कि एफआईआर दर्ज क्यों नहीं कराते, ये सब पब्लिसिटी है, ये सब कोचिंग का प्रचार करने का माध्यम है, तो मुकदमा पंजीकृत किया गया है। कुछ गुंडों की पहचान सोशल मीडिया से हुई है, जिसमें बादल, अब ये आ गए ना नाम, कह रहे थे कि ये इनके ही लोग थे, पब्लिसिटी थी, फलाना था, जिसमें बादल महामंत्री का चुनाव लड़ा है। राहुल, प्रवीण, सौरभ और अन्य की पहचान की कोशिश कर रहे हैं। इनकी पहचान कर ली गई, ये अन्य हैं। मैं तो माननीय मुख्यमंत्री जी मारी योगी आदित्यनाथ जी से बेहतर सुरक्षा के आश्वासन से दिल्ली से प्रयागराज आया था और यहाँ ये सब देखने को मिला। मुझे बचाने के लिए मेरा स्टाफ खड़ा हुआ है। ये किसी आम इंसान के साथ भी हो सकता है, किसी बैंक में हो सकता है। इन लोग को कानून का या मुकदमे का कोई डर नहीं था। न जाने कितने लोगों से लोग रंगदारी वसूलते होंगे। अब मैं अपनी सुरक्षा के लिए अपने परिवार से क्या कहूँ? पर कुछ हो, मैं एक पैसा रंगदारी का नहीं दूँगा। अगर माननीय मुख्यमंत्री जी कहेंगे तो मैं चाहे कर्ज लेना पड़े या खुद को बेचना पड़े, एक करोड़ रुपये अपनी और अपने संस्थान की सुरक्षा के लिए उन्हें दे दूँगा, पर मैं गुंडों को एक पैसा नहीं दूँगा। लास्ट में उन्होंने लिखा कि यही मेरा पक्ष है, मैं कि, मेरी किसी से किसी भी प्रकार की कोई निजी या कैसी भी दुश्मनी नहीं थी। कल ट्विटर पर अमूल्य समर्थन के लिए मैं सदैव आभारी रहूँगा। पूरे तीस चालीस मिनट की cctv footage संरक्षित है, कुछ फुटेज संकलित है। तो ये तीन चार वीडियो हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं। बाकी वीडियो फुटेज रिलीज नहीं की गई है सुरक्षा सुरक्षा कारणों की वजह से, और फिर उसमें गाली गलौच या हाथापाई भी हो सकती है। तो आप ट्विटर पर जाकर देख सकते हैं ये सारी वीडियो। उनका ट्विटर हैंडल मैंने आपको दिखाई दिया विवेक सर का। तो आप अब वो लोग शायद चुप हो जाएँगे जो कह रहे थे।